जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल माँ की रसोई पर आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं desiccated coconut और घर के बनाए हुए gulkand का एक बढ़िया सा यमी सा लड्डू। तो चलिए देख लेते हैं, देखने में बहुत ही आकर्षक है तो ये खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए यहाँ पर हमने लिए हैं ड्राई फ्रूट छोटे छोटे कट करके, होममेड gulkand, साथ ही लिया है हमने desiccated coconut, मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो एक पैन को हमने गरम किया और बिल्कुल सिम फ्लेम पर हम ये जो ड्राई फ्रूट हैं इन्हें रोस्ट कर लेंगे। इन्हें हमें सिर्फ करीब करीब एक मिनट तक ही रोस्ट करना है। और सबसे अच्छी बात यह है, पहचान कैसे हो, इसके अंदर एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, साथ ही इसका कलर चेंज हो जाएगा। ध्यान रखना है बिल्कुल सिम फ्लेम पर। तो हमारे ये ड्राई फ्रूट रोस्ट हो गए। अब इसी सेम पैन के अंदर हम एक चम्मच घी डाल रहे हैं। आप चाहे कोकोनट ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसके अंदर ये कोकोनट, जो पाउडर है इसको थोड़ा भून लेंगे, यानी ड्राई रोस्ट तब तक करेंगे तब तक कि इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए और अच्छे से खुशबू ना आए। देखिए कलर चेंज होने लगा है। बिल्कुल सिम फ्लेम पर करेंगे हम ये काम। पैन जो है गरम है और कोकोनट भी हल्का होता है, तो फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको इस तरीके से थोड़ा सी देर चला लेंगे। इस तरीके से चला लेंगे क्योंकि पैन, अ, हैवी बेस का है, एकदम अच्छे से ये सिक जाएगा, तो हमें चलाते बीच-बीच में रहना ज़रूरी है। तो ये देखिए इतना अच्छा कलर हो गया, प्लेट में हमने शिफ्ट कर लिया। इसको अब हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। हल्का गुनगुना होने पर ही हम इसके अंदर बाकी की चीज़ें मिक्स करेंगे। तो अब हमारा ये सब मिश्रण ठंडा हो गया। इलायची पाउडर के साथ में हम इसके अंदर ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट जो हमने रोस्ट करे थे। साथ ही अब जो हमने gulkand लिया है, जो होममेड gulkand है, उसको हम डालेंगे। दोनों की बराबर क्वांटिटी थी, चार बड़ी चम्मच जो है भर के मैंने इसके अंदर ये gulkand लिया है। तो हम अगर आप मीठा कम पसंद करते हैं तो थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिए। साथ ही दूसरी चीज़ ये है कि जो मार्केट में मिलते हैं gulkand, उसमें चीनी की मात्रा ज़्यादा रहती है तो वो पतला होता है। तो आप इस बात का ध्यान रखते हुए इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा ही मिलाएं ताकि जो डो हम बनाने जा रहे हैं वो पतला ना हो जाए। थोड़ा सा जो हमने रोका है उसको ज़रूरत के हिसाब से इसके अंदर ऐड करेंगे, तो इस बात का खास ध्यान रखना है। तो देखिए अब ये ड्राई ड्राई है, तो हमने जो gulkand रोक के रखा है उसको हम इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से डाल के अब हम फिर दोबारा से इसको मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जितना लिया था, यानी कि चार बड़ी चम्मच मैंने लिया था, वो सारा ही gulkand इसके अंदर ऐड हो चुका है। पर अगर आप मार्केट का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा हाथ को रोक के डालें ताकि जो आप डो बना रहे हैं वो ज़्यादा पतला ना पड़ जाए। तो ये देखिए बढ़िया सा हमारा ये लड्डू बनाने के लिए मिश्रण हो गया है तैयार। तो जितना बड़ा आपको लड्डू बनाना है उतना आप डो लीजिए और इस तरीके से हिलाते हुए लड्डू को एक अच्छी सी गोल शेप दे दीजिए।
तो लग रहे हैं ना आकर्षक, ये खाने में भी बहुत अच्छे हैं। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा थोड़ा डो लेके इस तरीके से लड्डुओं को, सभी लड्डुओं को तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हमने अलग से Coconut पाउडर को रखा हुआ है। अब इसके अंदर हम इसको अच्छे से कवर करेंगे। एक इसका बहुत ही अच्छा सा लुक लेकर आएंगे। ये देखिए, एकदम बढ़िया से लड्डू हो गए तैयार। तो क्या कहते हैं, हाथी घोड़ा पाल की, जय कन्हैया लाल की। तो उत्सव हमारे यहाँ शुरू हो गए हैं और उत्सव में हम नई नई चीज़ों को बना के ट्राई करके उसके उत्सव का उमंग जो है बढ़ा देते हैं। कहते हैं कान्हा जी को छप्पन भोग लगते हैं, तो छप्पन भोगों में आप क्या खिलाएंगे, एक से एक अच्छी चीज़ और नई चीज़। तो इस नई रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही आकर्षक, साथ ही स्वाद को बढ़ाने वाली है। आने वाले उत्सवों में गणेश पूजा आ रही है, नवरात्रि पूजा आ रही है, फिर दीपावली पूजन आ रहा है। तो हर नए मौके पर हर नई नई चीज़ को बनाएं और अपने परिवार को अच्छी अच्छी चीज़ों से अवगत कराएं, यानी कि टेस्ट करवाएं। तो कान्हा जी भी खुश हो जाएंगे इस नई रेसिपी के साथ। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी हर नई अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते हैं अपनी अच्छी और नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।